गले में मचली के काटा फसने से कैसे उकर पाओगे जान लो हमेशा ही होता है जैसे कि बाजार में कोई मचली बहुत है और आप रोज उस मचली को भातों में खाते है इसी टाइम आपके गले में मचली के काटे अटक जाता है उसके बाद नाना समस्था सिस्टे होता है गले से काटा निकलने में कितना हुज्जती लगता है केला खाने से सुका भात खाने से कितना कुछ हम लोग करते हैं लेकिन उसमें कुछ लाबी नहीं होता है हम बोलते हैं कैसे करने से गले के काटा निकल जाएगा गले में अटका हुआ मचली के काटे जैसे उतरना है पहले आप कोल्डिंग्स का नाम ले सकते हैं गले में काटा अटकाने के संग संग एक गलास कोल्डिंग्स पान कर लो जिसे वो काटा नरम हो जाएगा गले में अटक हुआ मचली के काटे भात अजदाय स्खाने से सहस पद्यतित्य नाम जाता है पेट में इसलिए भातों को छोटा छोटा बॉल बना लो और उसे खा लो उसके बाद पानी लेके खा लो इससे गले में अटक हुआ मचली के काटा नाम जाएगा धैन रखेगा सिर्फ भात खाने से काटा नहीं निकलता है गले में मचली के काटे गया तो पानी पी लेना हलका गरम पानी में थोड़ा नमक मिशा के पान कर लेना इससे गले में जो मचली के काटे है वो नरम हो जाएगा गले में मसली के काटा अटक गया है तो थोड़ा लेबू को पीस कर लेना इससे थोड़ा निम्बू में लबन मिशा के चुस चुस के उसका रस खा लेना देख लेना मसली के काटा तुरण गले से नम जाएगा गले के काटा फिर से बढ़ है तो उससे देरी मत करना थोड़ा ओलिव ओयल खा लेना इससे काटा फिछल के गले से नम जाएगा पानी में थोड़ा गिनेगल मिशा लेना उसके बाद उसको पान अतक खा लेना गले में जो मसली के काटा था वो खूप तुरण उतर जाएगा यह ठीक लेमू की तरक काम करता है तो दोस्तो थाइंक्यू मेरी इस वीडियो के देखने के लिए करता है